Hello All, My Name is Prashanamel Founder of Digital Training आपको एक right institute choose करना है, digital marketing का Yes, you have to try digital marketing का institute आप right choice करना चाहते हो तो ये video आपको जबरदस help करने वाला है कैसे help करने वाला इस video को पुरा देखना ज़रूर ही है बहुत सारे dlatego Somehow Institute है आज मार्केट में जो आपको value for money नहीं है येस value for money नहीं है और अच्छा आपको at the end of the day आपको जहापे भी आप जाते हो institute में वहाँ से आपका career होना चाहिए वहाँ पे आपका business का growth होना चाहिए वहाँ पे आपको freelancing में आपको success मिलना चाहिए तो ये results oriented institute है बहुत कम होता है इसलिए ये 10 points को आप जब देखते हो तो आप एक right institute को choose करोगे और digital training के choose करने के ये 10 points आपको definitely help करेगे ठीक है चलो चलते है दसवे point में दसवा point है कि digital training जो हमारे institute ही वह highest rated institute है ये मैंने बोल रहा हूँ आप google जाके check कर लीजे ये मेरे screenshot दिखा रहा हूँ ये video दिखा रहा हूँ ये देख लीजे मेरे instagram चेक कर लीजे मेरे reviews, testimonials सब चेक करने के बाद मैं बोल रहा हूँ ये 10 पॉइंट है मेरा कि आप एक अच्छे highest rated institute है जब सीखते हो तो क्या होता है कि आपको पता होता है कि बहुत सारे यहां के जो student है बहुत जाता satisfied है यहां के जो बहुत सारे student है बहुत अच्छे से job उनको लगा है यहां के जो students है उनको अच्छे freelancing में work हुआ है ऐसे institute से आप जब सीखते हो तो definitely आपको भी एक trust आजाता है confirmation हो जाता है कि definitely हम एक right institute को choose कर रहे है then ninth point है guys कि आपको एक agency driven institute पे आपको सीखते को मिल रहा है what is my agency driven institute बहुत सारे institute आपको मिलेगे वो इंस्टीट चला रहे है लेकिन we are the agency driven institute क्योंकि हमारी खुद की agency है और वहाँ पे project चल रहे है हम clients के उपर काम कर रहे है और उस काम जो कर रहे है वही आपको यहाँ पे digital training में हम सीखा भी रहे है तो बहुत सारे institute आपको theoretical knowledge देगे और आपका course complete करा के लेगे लेकि जब agency driven institute आप जब जाते हो तो आप जहाँ पे जो practical काम चल रहा है real life real project जो चल रहे है उसकी जो case studies और पुरे assignments जब आप करते हो so definitely आपको एक जो real time knowledge चाहिए होता है updated knowledge होता है वो आपको मिलता है then 8th point है कि आपको यहाँ पे updated syllabus सिखने को मिलता है जैसे मैंने कहा था हम agency driven institute है तो clients के requirement हमें पता है तो clients को requirement को fulfill कैसे करना है clients को क्या चाहिए होता है वो आज के जो tools और AI tools और जो चीज़े चल रही है वो आपको सीखाना ज़रूरी है जो 2013 में जो digital marketing है और 2023 में जो digital marketing है वो धहुत ज़्यादा difference है तो जो typical institute होता है वो आपको outdated syllabus बढ़ाएगे लेकिन जब आप agency driven institute होता है तो यहाँ पे आपको एक updated knowledge और updated syllabus और curriculum सीखने को मिल जाएंगा जिसमें आमने performance marketing, artificial intelligence, e-commerce और सब कुछ ऐसे latest models डाले है so that you will not backward और आपको जो है na forward ही रहेगे सात्वा point है कि आपको 15 plus international certificate यहाँ पर मिलेगे और वो भी reputed digital training का brand तो है प्लस Google certification, Hubspot certification यह सारे certification यह आपको मिलते हैं तो आपका confidence भी है कर लेवल का हो जाता है और आपको recruiter भी देखता है कि आरे इस brand institute से इन्होंने सीखा है तो definitely इसको भी एक पड़ाक से इसको chance दे सकते है कि लोकल institute तो बहुत जादा हो जुके जो बहुत कम से discharge करेगी लेकिन उनको उनकी institute का कोई validation नहीं रहता है तो we have validations, proper ISO certification है हमारे पास, proper हमारा वीपरो के साथ टाइप से, बहुत सारे इसी company के साथ टाइप है, so that कि हम जो है एक reputed institute है और वहां से ज़िए certificate मिलता है, so definitely आपको भी एक trust आगे वाले से मिल जाता है. Sixth point है कि आपको industry expert trainer से training मिलेगा, क्या होता है ना बहुत सारे local institute में trainer की कमी है, तो वो जो उन्होंने सिखाया है, रूसी को ही trainer बना देते, ऐसा बहुत जगा होता है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, हमारे पास जो trainer है वो industry में जिन्होंने काम किया है, well experience सिखा सकते हैं, communication आपको handhold करके support करेगे, ऐसा नहीं है कि आपको online training करो, offline training करो, बो training है, आपको ऐसा नहीं है कि बस सिखाया जाएंगा, थेरी थेरी थेरी, आपसे करा के लेने में उनका ज़्यादा interest है, आपको transform, digital transform करने में उनका ज़्यादा interest होता है, तो आपको वो assignment देंगे, काम देंग जाए होता है, और guru ही होता है, जो आपको आगे बढ़ा सकता है, तो ये guru जो आपको मिल रहा है हमारे आंसे, जो एक best of best guru हम देने की कोशिश कर रहे है, so that आप भी आपका business को grow करना, grow कर पाए, job लग पाए, financing में success हो पाए, तो इसकी लिए आपको एक best trainer से ही training लेना तो digital training आजाईए, आपको definitely अच्छा trainer मिल जाएगा, तो आच्वो पॉइंट है कि आपको यहापर बहुत सारे ऐसे paid resources हम देने वाले है, बहुत जरूरी है guys कि आपको institute क्या resources provide कर रहा है, तो जैसे for example आप training करते हो तो आपको एक website की ज़रुदती है, क्योंकि website ही नहीं है like a route, आपको paid लगाना digital marketing का, तो route पे जाना होता है, तो website बहुत जरूरी होती है, और website ही नहीं है तो इसके लिए resources, domain और hosting, तो हम आपको एक साल के लिए domain hosting जैने वाले है, उसका फायदा होगा कि खुद की website बनेंगी, खुद के domain पे, उसके वज़े से आपका confidence level बढ़ेगा तो आपके खुद की website बनाने में, तो आपके खुद की website खुद के domain में जब बनती है, तो definitely एक अलग level का confidence आ जाता है, second resources आपको paid subscription दिया जाएंगा, canva का, तो canva आपको दिया जाएंगा, उसके वज़े से क्या होगा, बहुत सारे canva में free वाले use करते हैं, लेकिन free में बहु entrepreneurs आते हैं, freelancers आते हैं, उनको भी वो designs का फायदा होता है, उनके business को grow करने में फायदा होता है, तो आपको canva का 6 months तक pro subscription दिया जाएंगा, उससे आपको फायदा होगा, कि आपके designs quality और designs का जो work है, वो बहुत जबर्दस रहेगा, तो आपको video editing का software हम दिया जाएंगा, वो भी आपको हमारे दरब से resources दिया जाएंगा, पुरे notes आपको दिया जाएंगे, हमारे PPTs हैं, हमारे पास सब कुछ, study material से लेके, e-book से लेके, PPT से लेके, quotation से लेके, सारे जो resources होते हैं, जो updated resources होते हैं, वो सारे resources आपको दिया जाएंगे, so that उसको आप access करके, आप आपके success म आपको उसका फाइदा हो, आपके journey में उसका आपको फाइदा हो, बहुत सारे digital marketing के tools होते हैं, उसका भी आपको resources दिया जाएंगे, बहुत सारे paid tools होते हैं, कोई free tools होते हैं, उस paid tools जो होते हैं, वो paid tools का मतलब होता है, जैसे SEM rush, HRF, paid tools होते हैं, और उनको institute paid सिखाता नहीं ह क्योंके पास access होता ही नहीं, क्योंकि उनकी institute में agency नहीं होती ही नहीं, तो वो क्यों paid करेंगे, तो हमारे पास paid के बहुत सारे tools हैं, उस tools का access आपको मिलेगा, paid campaigns होते हैं, बहुत सारे paid campaigns, live paid campaigns आपके करा के लिए जाएंगा, तो resources तो बहुत कुछ digital training में आपको मिलेगा, क्य सोला लोग ही होते हैं, ऐसा नहीं है कि यहां पर पचास लोग, सो लोग, वो सारे low fees वाले institute रख देते हैं, फिर वहां पर 30-40 लोग का बैच रख देंगे, फिर वहां पर आपके जो queries होता है, individual जो focus होता है, वो नहीं मिल पाता, तो फिर at the end of the day course करके मतलब नहीं हो पाता, तो digital revenue मैं ऐसा नहीं है, आपको individual focus दिया जाएगा, individual queries को handle किया जाएगा, individual से interact किया जाएगा, individual performance को देखा जाएगा, individual, yes, व्योंकि 15 लोगों के बैच में, 16 लोगों के बैच में क्या होता है न, कि आप trainer interact कर सकता है, सब के साथ बात कर सकता है, लेकिन 30-40 लोगों के बैच म online होता है तो offline में बस हम देखें को इतना है लोग क्या होता है ना कि ज्यादा लोग भली फीस काम होती है लेकिन वहापे आपको अच्छा quality नहीं मिल पाएगा इसलिए हमारी macro batch होती है जहाँ पे ज़्यादा भीड नहीं होती है so that आपको individual focus देके अच्छे से training मिलेगा और आपके हर एक doubts को अच्छे से dip पे जाके solve किया जाएगा थर्ड पॉइंट है digital training में 100% placement आपको मिलता है जो 100% पूरा अच्छे से course अगुलर अटेंड करता है जो 100% अच्छे से dedication से पूरा course करता है डेफिनेटल उसका placement होई जाता है लेकिन बहुत सारे student करती ही नहीं course जो है अच्छे से दो दिन आते ही दो दिन absent अच्छे से assignment नहीं करेंगे practical को अच्छे से perform नहीं करेंगे तो definitely आपको job नहीं मिलता वो तो आपको भी पता है तो digital training में जो record ऐसा है हमारा कि जो अच्छे से assignment करता है जो अच्छे से regularly attend करता है तो उनको 101% सबको job लगे है because we have a dedicated placement team यहाँ पे काम क रही है ऐसे ही नहीं कि कोई भी आपको मैं आपको LinkedIn से उठाके दे रहा हूँ ऐसा नहीं है हमारी proper placement team है वो काम करती है आपको जहाँ पर job चाहिए वहाँ पर इंट्रुकॉल आप देलने से हो तो देली में इंट्रुकॉल देंगी आप अमदाबाद से अमदाबाद देंगी सुरत से और सुरत देंगी जैपूर आपने हमने इंदौर बहुत सारी सीटीज में हमने क्या किये जहां पर स्टुटन को job चाहिए है पुने में भी हमारा है पुने में तो हमारा पुरा 200 कंपनी से के साथ टाइप्स है तो सब इदर हमारे इंट्रुकॉल चलते रहते हैं औ आमने खुल डिजिन के डाइप की सा बेटिए पर के दो अपको मिलने वाले है तो वो उसमें क्या है सर उसमें है गाईजज आपको आपको आपने जो क्लास में 2011 ऑनलाइन चाहिक जाड़ा इन के जह्यों जयता बुदिन सकता त्र्मिलई चаксимे इन किम लोगे योसमी सपाशी जाल रहा हूँ देख लीजे क्योंकि हमने खुद डेवलप की हमारे डेवलप्मेंट टीम कंट्रियों से उसके उपर अप्वेड कर रही है उसके उपर बहुत अच्छा काम कर रही है तो वो सिस्टेम आपको मिलने वाला है सो डाट आपके जित्ते भी सकसे जरनी के लिए एक चीज़े चाहिए होती है वो सब कुछ एक वन स्टॉप सोलूशन में आपको मिल जाएंगा एक ही जगा पर आपको सब कुछ मिल जाएंगा वो है हमारा लर्निंग मैनेजमेंट सस्टेम लास्ट बट नॉट लीस्ट नंबर लाना है मैं वापस कोश्चन को दावरा रहा हूँ डिजिटल मार्केटिंग जस सीखना है या डिजिटल मार्केटिंग सीख के रिजल्स को ड्राइव करना है या रिजल्स लाना है ये दो कोश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूँ आपको डिजिटल मार्केटिंग सीख के results drive करना है business को बढ़ाना है job में confidence दिखाना है freelancing में projects acquire करना है तो क्या लगता है theoretical सीखने से एक दो बार digital marketing करने से हो जाएगा नहीं होता तो digital training में हम क्या किया है class projects और home projects ऐसे मिला के so plus projects आप से करा के लेने वाले है yes you heard it right आप से हम करा के लेगे सिखाएंगे नहीं बस करा के लेगे आप से और जब तक आप करेंगे नहीं तब तक आप को छोड़ेंगे नहीं yes जब तक आप करेंगे नहीं जब तक हम आप को छोड़ेंगे नहीं दो घंटा training करना पड़ेगा और दो गंटे के बाद एक गंटा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तीन गंटा रोजका देना हो, तो आप इसको डेफिनिटी डिजिटल प्रैनिक को चूज कर सकते, यह 10 से लेके नंबर वन तक यह मैंने जितने भी पॉइंट्स बताया है, यह पॉइंट्स देख रहे हो, एक जहाँ पर आपको value for money लग रहा है, जहाँ पर आपको जादा trust मिल रहा है, जहाँ पर आपको जादा belief लग रहा है कि यह institute मेरे लिए अच्छा है, वहाँ पर जाके आप admission process कर लिजिए, और कुछ भी आपको लग रहा है, इस पॉइंट में कुछ समझ भी नहीं हा रहा है, इ एक लग रहा है कि यहाँ पर कुछ सुभी हो सकता है, कुछ भी queries, कुछ भी problems आया, इस number पर call कर लिजे, devo session लिजे, सब कुछ ठीक लग रहा है, तब जाके admission process कर लिजे, thank you so much guys for watching this video. झाल